Welcome to my channel Tech Mechanical and Electrical. आज मैं डिस्कस करूंगा NPCIL Tarapur preliminary examination memory based question paper, जिसका ऑफलाइन एग्जामिनेशन 9 सितंबर 2023 फर्स्ट शिफ्ट में कंडक्ट हुआ है। इससे पहले 9 सितंबर 2023 का second shift preliminary examination memory based question paper का मैं analysis किया हूं और आप सभी का रिक्वेस्ट था, इसीलिए मैं फर्स्ट शिफ्ट का भी पेपर आप लोगों के लिए लेके आया हूं। और आज का वीडियो में रहेगा टोटल 44 क्वेश्चन और आप लोग जानते हैं एग्जाम में आपको पूछा गया था 50 क्वेश्चन, ओनली 6 क्वेश्चन इसमें आ, आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि 6 क्वेश्चन मैं कलेक्ट नहीं कर पाया। बाकी 44 क्वेश्चन सभी स्टूडेंट का हेल्प से मैं आज का पेपर को तैयार कर पाया हूँ। ठीक है, तो वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। 44 से 45 क्वेश्चन का मैं डिस्कस करूँगा। और एक चीज़ मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ, इसमें एनपीसीआईएल का फर्स्ट स्टेज और सेकेंड स्टेज आपका सिंपली पेपर आया है। और फर्स्ट स्टेज का अगर बात करते हैं, चाहे आपका फर्स्ट शिफ्ट सेकेंड शिफ्ट, तो दोनों शिफ्ट का एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा गए हैं। जो स्टूडेंट प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन को थोड़ा सा अपने फोकस दिया है। बहुत सारा स्टूडेंट प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन में फेल हो जाता है, इसलिए उसका पेपर एडवांस पेपर चेक नहीं किया जाता। वो सभी स्टूडेंट प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन को अगर अच्छा से तैयारी करना चाहते हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल में प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन स्पेशल प्लेलिस्ट है, उसमें मोर देन 45 वीडियोज़ है, उसको आप देखिएगा। उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, जितना भी डीएई का यूनिट होता है, जैसे B A R C, N P C L, G S O, A M D, I G curve, V E C C और भी काफ़ी जो आपका यूनिट होता है सभी का प्रीवियस ईयर पेपर आपको मिल जाएगा। तो प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन का तैयारी अच्छा होगा। और भी अगर आप लोग अच्छा से तैयारी करना चाहते हैं तो इसके लिए मॉक टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। Total 50 set of mock test series available है। और इसमें फर्स्ट स्टेज में और फर्स्ट शिफ्ट में और सेकंड शिफ्ट में जितना भी आपको प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा गया उसमें 90% क्वेश्चन टेस्ट सीरीज से आपको पूछा गया। जितना भी स्टूडेंट टेस्ट सीरीज को अटेम्प्ट करके गए हैं वो सभी स्टूडेंट इजीली फर्स्ट स्टेज को तो क्वालिफाई कर लेगा। तो शुरू करते हैं आज का डिस्कशन और फिफ्टी मॉक टेस्ट सीरीज के बारे में मैं आपको वीडियो का बीच में बताता हूँ। तो टोटल आज का क्लास में टोटल 44 से 45 क्वेश्चन आपको मिलेगा। तो आप जब पूरा देखेंगे वीडियो तभी आपको पता चलेगा और आप चेक कर लेना आपको कितना मार्क्स आ रहा है, क्योंकि आप भी B A R C exam के लिए, एन पी सी I L exam के लिए तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि एन पी सी I L का काफ़ी सारा यूनिट का तरफ से रिक्रूटमेंट अभी भी पेंडिंग है, जिसका एग्जाम होने, होने वाला है। और बी ए आर सी जो आपके लिए बहुत अच्छा मौका है। तो इसके लिए आप लोग इस 45 क्वेश्चन में देखिए कितना क्वेश्चन आप सही कर पा रहे हैं। ठीक है, और एक बात, जो भी स्टूडेंट आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाला हर टेक्निकल जॉब का सबसे पहला नोटिफिकेशन मिल जाएगा मेरा यूट्यूब चैनल से। और आपको स्टडी वीडियोस रेगुलर आपको मिलते रहता है मेरा यूट्यूब चैनल से। Memory based question paper, model question paper, previous year question paper आपको मैं इस यूट्यूब चैनल में प्रोवाइड करता हूँ। शुरू करते हैं आज का पेपर का डिस्कशन। सबसे पहला क्वेश्चन में आपको पूछा गया था the unit of momentum is, संवेग का इकाई क्या है। मोमेंटम का फॉर्मूला होता है मास इनटू वेलोसिटी। मास का यूनिट होता है केजी और वेलोसिटी का यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड। तो इसका मोमेंटम का मतलब संवेग का यूनिट क्या हो जाएगा, KG dot metre per second, या आप बोल सकते हैं KG dot metre second to the power minus one. Okay, second question में आपको पूछा गया था how many fundamental units are present in the SI system of unit. SI system of unit का यूनिट में फंडामेंटल यूनिट टोटल मौलिक इकाई कितना होता है, सेवन होता है। अगर एडिशनल यूनिट का बात करते हैं, दो एडिशनल यूनिट होता है, एक आपका प्लेन एंगल के लिए और आपका दूसरा होता है सॉलिड एंगल के लिए। तो एडिशनल एंगल आपको नहीं पूछा है, ओनली आपको फंडामेंटल यूनिट मतलब मौलिक इकाई पूछा है, तो सेवन राइट आंसर हो जाएगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था light year is the unit of, आलोक वर्ष किसका इकाई है, तो आलोक वर्ष डिस्टेंस मतलब दूरी का इकाई है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था the square root of six four zero zero, six four zero zero का वर्गमूल क्या है, तो सिक्स फोर जीरो जीरो का वर्गमूल होता है, इसको जब आप लोग तोड़ेंगे ऐसे करके बत्तीस सौ होता है, धीरे धीरे आप तोड़ते हैं तो इसमें से जो जो आपका दो दो आएगा तो उसमें से एक आपको निकालना है, तो आपका राइट आंसर आ जाएगा एट्टी। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था एक करंट अफेयर्स का क्वेश्चन, और जो सभी स्टूडेंट जानते हैं क्योंकि रिसेंटली चंद्रयान थ्री लॉन्च हुआ है। तो देखिए the spot near the moon south pole where India Chandrayaan three, Chandrayaan three भी है आप देखिए, spacecraft made its historic landing last week will be named, मतलब आ, पिछला हफ्ता में जो भारत का चंद्रयान थ्री है मून का साउथ पोल का जिस जगह में लैंड हुआ है, जिस जगह में उतरा है, उस जगह का नाम क्या है, तो उसमें आपको काफ़ी सारा ऑप्शन दिया गया था, अब्दुल कलाम पॉइंट और भी आपको कुछ पॉइंट का नाम किया गया था, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा शिव शक्ति पॉइंट। ठीक है, तो जिस स्पॉट में चंद्रयान का या मून सरफेस का जो आप बोल सकते हैं साउथ पोल है, साउथ पोल का जिस जगह में चंद्रयान थ्री लैंड हुआ है तो वो जगह का नाम है शिव शक्ति पॉइंट। सिक्स नंबर में एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था Kanha national park is located in, Kanha national park किस किस स्टेट में या आप बोल सकते हैं किस राज्य में लोकेटेड है, तो ये आपका राइट आंसर आ जाएगा मध्य प्रदेश में। तो कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में स्थित है। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन में आपको ऐसा क्वेश्चन दिया गया था four to the power three upon two, तो इसमें फोर फोर को हम लोग टू स्क्वायर लिख सकते हैं, तो टू टू आपका कट जाएगा, टू टू दी पावर आपका क्यूब हो जाएगा, टू टू दी पावर क्यूब मतलब two into two into two, तो दो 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 इंटू दो मतलब चार, और चार इंटू टू मतलब एट हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर एट है। इसमें देखिए एक क्वेश्चन आपको दिया गया था मास ऑफ ऑब्जेक्ट, किसी ऑब्जेक्ट का मास पंद्रह K G, velocity four metre per second, तो आपको निकालना था के ई मतलब काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर, तो हाफ आपको लिखना है, एम का जगह मास और वी स्क्वायर का जगह वेलोसिटी आपको दो बार लिखना है, तो फोर इंटू फोर हो जाएगा, तो इसका टोटल वैल्यू आ जाएगा एक सौ बारह जूल, क्योंकि आप लोग जानते हैं एनर्जी, हीट, वर्क डन, इन सभी चीज़ का यूनिट होता है जूल, ठीक है। और ये सभी क्वेश्चन 50 मॉक टेस्ट सीरीज से आपको पूछा गया है। आप सभी स्टूडेंट अगर BARC और NPCIL का बाकी यूनिट के लिए तैयारी करें, वो सभी स्टूडेंट आप लोग 50 Preliminary Examination Special जो मॉक टेस्ट सीरीज है उसे ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन 90% क्वेश्चन आपको इसी से पूछा गया। जितना भी स्टूडेंट ने उसका सब्सक्रिप्शन लिया था और प्रैक्टिस करके एक्चुअली गया था, वो सभी स्टूडेंट ने आके फीडबैक दिया, sir maximum question test series से और आपका जो यूट्यूब पर वीडियो है प्लेलिस्ट में, प्रिलिमिनरी का एग्जाम का प्लेलिस्ट में, तो उसी से पूछा गया है और हम, हम लोग प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर लेंगे और हम लोग का एडवांस एग्जाम में इतना इतना मार्क्स आ रहा है। तो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन स्पेशल जो प्लेलिस्ट में आपको उसका बारे में थोड़ी देर में बताता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था find the value of tan sixty degree divide by cot thirty degree. देखो आपको जस्ट साइन थीटा टेन का वैल्यू याद रखना है। टेन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू होता है रूट थ्री और कॉट थर्टी डिग्री का वैल्यू होता है सेम रूट थ्री, तो रूट थ्री रूट थ्री कटने के बाद इसका वैल्यू आ जाएगा वन। और एक करंट अफेयर्स का क्वेश्चन पूछा गया है, दस जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन पूछा जाए तो उसमें से दो से तीन, कभी-कभी चार क्वेश्चन भी आपको करंट अफेयर्स से पूछा जाता है। Which country is hosting G twenty summit two thousand twenty three? G twenty summit two thousand twenty three कहाँ पर होस्ट किया जा रहा है या कौन सा कंट्री होस्ट कर रहा है? तो हम लोगों का देश इंडिया इसको होस्ट कर रहा है। तो अब तो इंडिया नहीं है, आपको भारत बोलना पड़ेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है, ऑप्शन में आपका इंडिया था। इलेवन नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था which mirror is used in headlight of car. किसी भी गाड़ी का हेडलाइट में कौन सा मिरर यूज होता है? कॉन्केव मिरर यूज होता है। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था the SI unit of amount of substance, मतलब अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का इकाई क्या होता है? मोल होता है। और एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था one ton is equal to dash K G, one ton is equal to आपका होता है थाउजेंड के जी। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था an object weight ten newton when measure on the surface of the earth. किसी ऑब्जेक्ट को जब हम, हम लोग पृथ्वी का सरफेस में मेजर करते हैं उसका वेट आता है टेन न्यूटन, और what would be its weight when measure on the surface of the moon. और उसी ऑब्जेक्ट को जब हम लोग चांद का सतह में जाके मेज़र करते हैं तो उसका वेट कितना आएगा, तो आप लोग जानते हैं पृथ्वी में जितना वेट होता है उसका वन बाई सिक्स भाग वेट होता है मून में। तो आपको लिखना है weight of the moon, weight of object on the moon is equal to one by six into weight of the object on the earth. तो अर्थ में इसका ऑब्जेक्ट का वेट कितना था, तो अब देखिए weight on moon is equal to one by six into weight on earth. तो अर्थ में कितना वेट है आपका टेन न्यूटन दिया है, तो one by six into ten मतलब आपका आ जाएगा चांद के सतह में उस ऑब्जेक्ट का वेट कितना हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स सेवन न्यूटन हो जाएगा। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था the included angle of nonagon is. Nonagon मतलब जिस पॉलीगन का नाइन साइड है, ऑक्टागन मतलब जिस पॉलीगन का एट साइड है, हेप्टागन मतलब जिस पॉलीगन का सेवन साइड है, हेक्सागन मतलब जिस पॉलीगन का छः साइड है, इसका बाद पेंटागन मतलब जिस पॉलीगन का फाइव साइड है, डेकागन मतलब जिस पॉलीगन का दस साइड है। ओके, तो इसमें देखिए नॉनागन मतलब इस पॉलीगन का टोटल नाइन साइड है, तो ऐसे ऐसे होता है, ठीक है। तो इसमें दो साइड का बीच का एंगल कितना हो जाएगा ये आपको निकालना है। तो ये निकालने के लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए 360 डिग्री से जितना आपका साइड होता है पॉलीगॉन का, तो नॉनागन मतलब नाइन, नाइन साइड है तो नाइन से डिवाइड कर लेना, अगर डेकागन होता तो दस से डिवाइड कर लेना होता है, तो ये आपका आ जाएगा फोर्टी। इसका बाद वन एट्टी से आपको माइनस कर देने से आपका इंक्लूडेड एंगल या दो साइड का बीच का इंक्लूडेड एंगल या इंटरनल एंगल आपका आ जाएगा one forty degree. Okay, sixteen number question में आपको पूछा गया था two x minus three is equal to seven, तो टू एक्स is equal हो जाएगा seven plus three, two x is equal to ten, x is equal to हो जाएगा आपका फाइव। सिंपल क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा गया था, बट इतना सिंपल क्वेश्चन BARC में पूछा नहीं जाता है। तो BARC के लिए आपको थोड़ा हाई लेवल में प्रैक्टिस, प्रैक्टिस करना पड़ेगा, और प्रैक्टिस करने के लिए आपको मैं कह रहा हूँ कि टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कीजिए और टेस्ट सीरीज का आपको सोल्यूशन भी मिल जाएगा, क्योंकि मैं पहले टेस्ट सीरीज का सोल्यूशन, सोल्यूशन नहीं था और उसको मैं अपडेट भी कर दिया हूँ। अब देखिए एक मेरा वेबसाइट का कोर्सेज सेक्शन है, तो एडवांस एग्जाम मतलब स्टेज टू के लिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का, वेल्डर ट्रेड का, Electronics mechanic, turner machinist, fitter trade का सभी का मॉक टेस्ट सीरीज आपको मिल जाता है। और एडवांस एग्जाम के लिए total thirty mock test series आपको मिलता है, और प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन के लिए total fifty mock test series full length आपको मिलेगा, टोटल पचास पचास क्वेश्चन का मिलेगा। B A R C, N P C L, N F C, I P R, R R CAT, I G car, V E C C, M D, G S O, H W B सभी एग्जाम के लिए वैलिड रहेगा। और इसका वैलिडिटी लाइफ टाइम में वैलिडिटी कभी ख़त्म नहीं होगा, तो इसको आप लोग आप कभी भी यूज़ कर सकते हैं, जब भी एग्जाम आएगा तो इससे आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। ओके, टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करने का लिंक मैं आज का वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगा, तो लिंक पे क्लिक करके आप लोग मेरा वेबसाइट में जाके टेस्ट का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था फॉर्मूला ऑफ पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है, तो स्थितिज ऊर्जा का यूनिट क्या होता है, एम जी एच होता है। ओके, एम का मतलब होता है मास ऑफ ऑब्जेक्ट, जी का मतलब होता है acceleration due to gravity, H का मतलब होता है हाइट। एट्टीन नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था two to the power six minus one divided by seven then remainder will get. तो two to the power six मतलब आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, टोटल आपका आएगा चौंसठ, उससे एक माइनस करते करते तो तिरसठ आएगा, तिरसठ का अगर सात से डिवाइड करते हैं तो इसमें कुछ भी रिमाइंडर मतलब भागशेष कुछ भी नहीं रहेगा, ठीक है, तो रिमाइंडर आपका जीरो आ जाएगा। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था the fuel used in the nuclear reactor, nuclear reactor या न्यूक्लियर फ्यूल के लिए कौन सा आप हम लोग चीज़ यूज करते हैं, तो हम लोग यूरेनियम यूज़ करते हैं, यूरेनियम 235 हम लोग यूज़ करते हैं। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था nephron is the functional unit of, nephron किसका यूनिट होता है, किडनी का यूनिट होता है। Okay, next question number twenty one, the value of acceleration due to gravity is, तो value of acceleration due to gravity मतलब स्मॉल जी का वैल्यू होता है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, कभी कभी 10 भी अप्रॉक्स दिया जाता है। 22 नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था recently which high speed train is launch for short distance, मतलब कम दूरी के लिए अप्रॉक्स 100 मीटर दूरी के लिए कौन सा हाई स्पीड ट्रेन को रिसेंटली लॉन्च किया गया है, तो सभी स्टूडेंट जानते हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा Vande Bharat express. 23 number question में आपको पूछा गया था which gas is responsible for turning Taj Mahal into yellow, मतलब ताजमहल का कलर को कलर तो एक्चुअली व्हाइट है, उससे धीरे धीरे वो पीला कलर के बनते जा रहे हैं, तो एक किसका कारण हो रहा है, सल्फर डाइऑक्साइड का कारण हो रहा है, SO2 का कारण हो रहा है। ओके, 24 नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था which of the following is a green house gas of earth. एक क्वेश्चन आपको ग्रीन हाउस गैस से पूछा गया था, otherwise harmful gas for earth आपको पूछा गया था। तो ऑप्शन में अगर कार्बन डाइऑक्साइड था तो कार्बन डाइऑक्साइड राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ग्रीन हाउस गैस होता है, और कार्बन डाइऑक्साइड नहीं था तो वाटर वेपर था, वाटर वेपर भी राइट आंसर हो जाएगा। दोनों ऑप्शन में था तो मेरा हिसाब से कार्बन डाइऑक्साइड राइट आंसर होना चाहिए। 25 नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था the multiplication of six root five into two root five. देखो इसमें रूट रूट अलग मल्टीप्लिकेशन होता है और जो बाहर रहता है उससे अलग मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लिकेशन होता है। सिक्स इंटू टू आपका ट्वेल्व हो जाएगा और root five into root five मतलब टोटल आप देखिए रूट कमोन हो जाएगा फाइव इंटू फाइव। तो जब जब आप लोग जाते हो रूट का अंदर दो चीज़ कमो सेम हो जाता तो इससे एक चीज़ बाहर निकल के आ जाता है, तो रूट से बाहर निकल के आ जाएगा तो फाइव ओनली आ जाएगा, तो बारह इंटू फाइव मतलब आपका आ जाएगा सिक्सटी।
एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था eight root fifteen divide by two root five, ठीक है। तो इसमें देखिए, इसमें आपको जब भी करना है डिवाइड तो आपको रूट का वैल्यू ऑलवेज इक्वल करना है। तो रूट का वैल्यू आपका इक्वल नहीं है क्योंकि इसमें रूट फिफ्टीन है, रूट फाइव है। तो आप क्या कर सकते हैं, एट रूट फाइव आप कर सकते हैं इंटू रूट थ्री कर सकते हैं। तो ऊपर में देखिए eight root five into root three को जब आप लोग मल्टीपल करेंगे ना तो रूट का साथ रूट ही ओनली मल्टीप्लिकेशन होता है। तो उसमें आपका क्या हो जाएगा, एट आपका एट ही रहेगा, रूट आपका कॉमन हो जाएगा तो फाइव इंटू थ्री हो जाएगा। इसमें से दोनों सेम नहीं हो रहा है इसीलिए आपका एट रूट फिफ्टीन ही हो जाएगा। तो इसको हम लोग तोड़ सकते हैं एट रूट फिफ्टीन को, ऐसे हम लोग तोड़ लिए। इसमें देखिए टू रूट फिफ्टीन है, एट रूट फिफ्टीन है, बाहर का बाहर वाला अगर डिफरेंट है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन रूट वाला आपको सेम करना है। तो इससे काटने के बाद आपका क्या हो जाएगा, रूट फाइव रूट फाइव का जगह टू और फोर से जब आप एट को जब काटते हैं फोर रहेगा तो फोर रूट थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। इसका बाद एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था मेंसुरेशन से। आप देखिए इसमें एक सर्कल था, उसका रेडियस are है, आर के वैल्यू सेवन सेंटीमीटर है और इसमें जो आपका एक सेक्टर है, सेक्टर का जो एंगल दिया है थीटा का वैल्यू थर्टी दिया है। तो इस सेक्टर का एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है, आप लोग जानते हैं सर्कल का एरिया निकालने का फॉर्मूला था पाई आर स्क्वायर होता है, ओके। और इसमें जब भी सेक्टर बोल देता है तो इसका साथ थीटा अपन थ्री सिक्सटी कर देना है, ठीक है। मतलब उसमें कितना पार्ट को आप काट के निकाल रहे हैं, ठीक है। थ्री सिक्सटी आपका पूरा सर्कल होता है तो उसमें देखिए इतना थीटा मतलब थर्टी डिग्री ओनली आप काट के आप इस पोर्शन को काट के निकालते हैं तो थर्टी हो जाएगा, थर्टी अपॉन थ्री सिक्सटी। और इसके बाद आप पाई का जगह बाईस बटा सेवन लिखिए और आर का जगह सेवन इंटू सेवन, तो इसमें अप्रॉक्स आपका आ जाएगा twelve point eight three centimetre square. एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था S N S P N C P से, मतलब सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से आपको क्वेश्चन पूछा गया था। आ, सबसे पहला स्टूडेंट ने बोला कि the cost price of an article seven one four and selling price of that article eight four zero, मतलब कॉस्ट प्राइस कम है और सेलिंग प्राइस ज़्यादा है, मतलब इसमें उसका प्रॉफिट हो रहा है। एक स्टूडेंट ने ऐसा बोला है तो उस हिसाब से मैं मैथ को किया हूँ, तो प्रॉफिट उसका कितना हो रहा है टोटल आप देखिए, ये आपका सेलिंग प्राइस है, ये आपका कॉस्ट प्राइस है, एक सौ छब्बीस रुपया हो रहा है। और लॉस प्रॉफिट किस में होता है, ऑलवेज कॉस्ट प्राइस में होता है, तो कॉस्ट प्राइस आपका सेवन वन फोर है, तो परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट निकालने के लिए आपका जो प्रॉफिट हुआ है और कॉस्ट प्राइस के ऊपर हुआ है divide by seven one four into hundred, तो ये आपका आ जाएगा profit percentage seven seventeen point six four percentage, ठीक है। लेकिन एक स्टूडेंट और बोला है उसका कॉस्ट प्राइस था आठ सौ चालीस रुपया और उसको बेचा गया है सात सौ सोलह रुपया, मतलब उसका लॉस हुआ है, लॉस परसेंटेज आपको निकालना है। तो इसमें देखिए कॉस्ट प्राइस आपका ज़्यादा है और इस सेलिंग प्राइस का मैं मतलब लॉस हुआ एक सौ छब्बीस रुपया लॉस हुआ। और लॉस प्रॉफिट किस में होता है, ऑलवेज कॉस्ट प्राइस में होता है। कॉस्ट प्राइस देखिए इसमें एट एट फोर जीरो है तो one twenty six divide by eight four zero into hundred है, तो इधर आपका लॉस परसेंटेज आएगा फिफ्टीन परसेंटेज। तो जिसी तरह से आपको क्वेश्चन पूछा गया था दोनों का आंसर मैं आपको बता दिया हूँ इसमें।
Next question number 29, the radius of a cone is 7 centimetre and its slant slant height is 10 centimetre, calculate the curve surface area of the cone. एक शंकु का रेडियस 7 सेंटीमीटर और उसका स्लैंट हाइट 10 सेंटीमीटर है, उसका कर्व सरफेस एरिया निकालना है, वक्रो एरिया निकालना है, ठीक है। तो इसमें आपका रेडियस 7 सेंटीमीटर दिया है, स्लैंट हाइट मतलब L is equal to 10 centimetre दिया है। तो फॉर्मूला क्या हो जाता है, curve surface area of cone का फॉर्मूला होता है पाई आर एल। तो सभी का वैल्यू आपको मालूम है, तो पाई का वैल्यू बाईस बाई सेवन इंटू are का वैल्यू सेवन और एल का वैल्यू स्लैंट हाइट का वैल्यू टेन, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा टू ट्वेंटी सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो देखिए मैं इसका डिस्कशन आपको यूट्यूब पर दे रहा हूं और इससे आपको पता चले जिस भी स्टूडेंट ने एग्जाम दे के आए हैं वो सभी स्टूडेंट डाउट में है फर्स्ट स्टेज को क्वालिफाई कर पाएंगे कि नहीं। तो आप किसी भी जगह में प्रिलिमिनरी टेस्ट का सोल्यूशन देख लीजिए, मेमोरी बेस्ड पेपर का सोल्यूशन देख लीजिए, लेकिन आपको Tech Mechanical का तरह किसी भी जगह में आपको सोल्यूशन नहीं मिलेगा, क्योंकि आप सभी स्टूडेंट हमें स्पेशली भेजते हैं और आप लोगों का सपोर्ट का वजह से मैं आ, हर एग्ज़ाम का मेमोरी बेस्ड पेपर सोल्यूशन दे पाता हूं। और आज भी जिस स्टूडेंट ने आ, बहुत सारा ट्रेड का एग्ज़ाम है, जैसे वेल्डर, टर्नर मशीनिस्ट ट्रेड का आज फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेज का एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ है, वो भी स्टूडेंट अगर वीडियो देख रहा है तो आप सभी स्टूडेंट को भी मेरा रिक्वेस्ट है, मेरा व्हाट्सएप पर मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन जरूर भेज दीजिएगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight five eight three eight seven zero double two three, ठीक है। तो आपका अगर 5 क्वेश्चन याद है आप वो भी भेजिए, 2 क्वेश्चन याद है, 10 क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन याद है, 40 क्वेश्चन, जितना भी आपको क्वेश्चन याद है आप भेज दीजिए, क्योंकि एक एक स्टूडेंट का एक दो क्वेश्चन से ही पेपर पूरा बनता है, ठीक है। तो आप अगर सही में आ, मेरा फॉलोअर्स है, आप अगर सपोर्ट करते हैं तो ज़रूर आपको जितना भी क्वेश्चन याद है आप थोड़ा सा कष्ट करके कॉपी में लिख के या व्हाट्सएप में टाइप करके अगर हो सके तो उसको इंग्लिश में भेजिए, तो मेरे को समझने में थोड़ा इजी होता है, क्योंकि हिंदी में जब भेजता है तो अलग-अलग स्टूडेंट का अलग-अलग हैंड राइटिंग होता है, तो मैं उतना हिंदी अच्छा नहीं जानता हूँ, पढ़ लेता हूँ किसी भी बुक से, लेकिन सबका हैंड राइटिंग समझना थोड़ा सा दिक्कत होता है। तो अगर हो सके तो इंग्लिश में भेजना, अदरवाइज हिंदी में भेजना, कोई दिक्कत नहीं है, मैं समझ लूँगा किसी तरह, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए 30 नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था the Tropic of Cancer does not pass through which state, मतलब कर्कट क्रांति रेखा कौन सा आ, स्टेट का आ, तो मध्यम मध्य से वो नहीं गया है, मतलब कौन सा स्टेट से वो गुजरा नहीं है। तो आप देखिए कौन सा राज्य से नहीं गुजरा है, option number A Rajasthan, option number B Odisha, option number C Chhattisgarh, option number D Tripura. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ओडिशा, ठीक है। तो कर्कट क्रांति रेखा उड़ीसा स्टेट का अंदर से गुजरा नहीं है। 31 नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था द सिविल ओबीडियंस मूवमेंट, इसका हिंदी मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है। आप फिर से देखिए, सिविल डिसोबियंस डिसओबीडियंस मूवमेंट मतलब होता है सविनय अवज्ञा आंदोलन। कहाँ से शुरू हुआ था? साबरमती आश्रम गुजरात से शुरू हुआ था 1930 में, ठीक है। 32 नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था एक क्यूबॉइड है, ठीक है, तो एक क्यूबॉइड का लेंथ, ब्रेथ और हाइट दिया है। लेंथ 15 मिलीमीटर, ब्रेथ 10 मिलीमीटर और अब हाइट 20 मिलीमीटर। तो इसका सरफेस एरिया आपको निकालना है। तो क्यूबॉइड का सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है टू इंटू सेकेंड ब्रैकेट का ब्रैकेट देना है, इसके बाद फर्स्ट ब्रैकेट में length into breadth plus breadth into height plus length into height. तो इसमें आपको सभी वैल्यू पुट करने के बाद आपका राइट आंसर आ जाएगा 1300 मिलीमीटर स्क्वायर इसका सरफेस एरिया, ठीक है। 33 नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था what is the angle between minute hand and hour hand at 9:30। तो देखो किसी भी घड़ी में जब साढ़े नौ बजता है तो उसका जो घंटे का कांटा है और जो उसका मिनट का कांटा है तो उन दोनों का, दोनों कांटे का बीच में कितना डिग्री एंगल बनता है ये आपको निकालना है, ठीक है। तो ऐसे आपको किसी भी, अम, वैल्यू आपको दिया जा सकता है कि साढ़े नौ बज रहा है, साढ़े दस, साढ़े ग्यारह या ग्यारह पचपन बज रहा है, तो कितना डिग्री एंगल बनता है मिनट हैंड और आवर हैंड का बीच में, ये निकालने का एक आसान फॉर्मूला मैं आपको बताता हूँ। इसमें देखिए एम मतलब होता है आपका मिनट और एच मतलब आपको याद रखना है आवर। ये फॉर्मूला आपका होता है eleven M divide by two minus thirty H. ये फॉर्मूला आपको जस्ट याद रखना है। इसके बाद एम का जगह एम का वैल्यू पुट कर दीजिए, इसमें कितना मिनट है, थर्टी मिनट है। तो इसका बाद देखिए थर्टी एच है, मतलब एच का जगह आपको आवर आपका कितना है, नाइन है। तो सभी वैल्यू पुट करने के बाद आपका वैल्यू आ जाएगा माइनस वन जीरो फाइव। इसमें माइनस का कोई वैल्यू नहीं है, माइनस प्लस कुछ भी आ सकता है। तो इसमें देखिए आपका 105 डिग्री आ गया है। मतलब जब घड़ी में साढ़े नौ बजता है तो उसका मिनट और आवर, अ, कांटे के बीच का एंगल होता है 105 डिग्री। किसी भी, अ, टाइम का आप ऐसा एंगल निकाल सकते हैं इस फॉर्मूला से, eleven M divide by two minus thirty H. Thirty four number question में आपको पूछा गया था in which medium sound travels faster, मतलब कौन सा माध्यम से साउंड मतलब ध्वनि सबसे तेज मूव करता है, सबसे तेज चलता है। तो किसी भी सॉलिड चीज़ के अंदर, जैसे आयरन होता है, किसी आयरन पाइप है, ठीक है, तो जिस भी सॉलिड चीज़ है, सॉलिड चीज़ का माध्यम से ध्वनि सबसे तेज मूव करता है, ठीक है। 35 नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था the value of root over eighty, root over eighty का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो 80 को तोड़ लेना है तो आपका क्या आ जाएगा two into two into two into two into five. तो इसमें देखिए दो टू से एक टू निकल जाएगा और एक और दो टू से और एक दो निकल जाएगा, तो बाहर आपका क्या हो जाएगा two into two root over five, क्योंकि फाइव का साथ और एक फाइव नहीं है तो फोर रूट फाइव इसका राइट आंसर आ जाएगा। ओके, 36 नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था which of the following is not a unit of pressure, दाब का कौन सा यूनिट नहीं होता है, ऐसा एक क्वेश्चन पूछा गया था। ऑप्शन में अगर आपका न्यूटन था तो न्यूटन राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि बाकी पास्कल, मिलीमीटर, एच जी, टोर, ये सब प्रेशर का यूनिट होता है। Pressure is equal to the force upon area.
Next question number thirty seven, calorimeter are made of which metal. Calorimeter किस धातु से बनता है? तो एक्चुअली मेटल से बनता है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा कॉपर। 38 नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था an object is placed at focus in front of a concave mirror. किसी भी अवतल मिरर का सामने जब हम लोग किसी ऑब्जेक्ट को उसका फोकस में रखते हैं, मतलब किसी भी अवतल मिरर का फोकस में जब हम लोग किसी ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो उसका इमेज मतलब उसका प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है, इन्फिनिटी में बनता है और ये काफ़ी बड़ा बनता है, एक्सट्रीमली लार्ज हो जाएगा। तो इन्फिनिटी एंड एक्सट्रीमली लार्ज इसका राइट आंसर हो जाएगा। 39 नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा गया था which of the following is not a constituent of biogas, मतलब बायोगैस का कौन सा ए उपकरण नहीं है या बायोगैस में कौन सा गैस मौजूद नहीं है, ऐसा क्वेश्चन आपको पूछा गया था। चार ऑप्शन आपको शायद दिया गया था, hydrogen sulphide, methane, carbon monoxide और कार्बन डाइऑक्साइड। तो अगर कार्बन मोनोऑक्साइड था तो तब भी राइट आंसर हो जाएगा, ओनली ऑक्सीजन था तो तब भी राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों बायोगैस में मौजूद नहीं होता है। फोर्टी नंबर क्वेश्चन में आपको ऐसा दिया गया था minus two comma minus two point five which quadrant, मतलब जैसे आपका माइनस और माइनस वैल्यू आता है कौन सा क्वाड्रेंट में होता है, टोटल चार क्वाड्रेंट होती है, फर्स्ट, ये सेकंड, ये आपका थर्ड, ये आपका फोर्थ। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में दो, दोनों पॉजिटिव होता है, सेकंड क्वाड्रेंट में पहले प्लस उसके बाद माइनस, थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों माइनस माइनस होता है और चौथा क्वाड्रेंट में पहले माइनस उसके बाद प्लस। तो देखिए दोनों माइनस माइनस है, मतलब ये आपका कौन सा क्वाड्रेंट में हो जाएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में हो जाएगा। Okay, next question number forty one, the distance between point A and point B. तो ऐसे आपका पॉइंट ए है सोचिए और पॉइंट बी है, इसमें दोनों पॉइंट का बीच का डिस्टेंस आपको निकालना है, ठीक है। जैसे आप लोग बोलते हैं ना फाइव कॉमा फोर, मतलब वन टू थ्री फोर फाइव, इसके बाद एक दो तीन चार, मतलब पॉइंट इधर एक है और उसके बाद आप देखिए तीन, एक दो तीन एक दो, मतलब इधर है। तो ये दो पॉइंट का बीच का एंगल आप सॉरी ये दो पॉइंट का बीच का डिस्टेंस आपको निकालना है। ये निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, आप देखिए जो पॉइंट ए है उसमें आपका फाइव कॉमा फोर है, मतलब वो आपका एक्स वन और फोर आपका वाई वन है, और जो आपका पॉइंट बी है उसमें आपका थ्री एक्स टू है और टू आपका वाई टू है। इसका फॉर्मूला होता है root over x two minus x one तर whole square plus y two minus y one तर होल स्क्वायर, ठीक है। तो इसमें देखिए आपको जस्ट वैल्यू पुट करना है, एक्स टू का वैल्यू थ्री है, एक्स वन का वैल्यू फाइव है, इसके बाद देखिए वाई टू का वैल्यू टू है और वाई वन का वैल्यू फोर है। तो इसमें आपका जस्ट जो भी वैल्यू आएगा रूट ओवर एट का आसपास आएगा। देखो वैल्यू इसमें सेम नहीं आया है एग्जाम में, वैल्यू शायद कुछ डिफरेंट था, लेकिन ये जो फॉर्मूला है ये फॉर्मूला से आपका क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। और भी तीन चार क्वेश्चन है मैं आपको दिखाता हूँ जो मैंने कॉपी में नोट डाउन नहीं किया। एक रीजनिंग का क्वेश्चन भी है, मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें देखिए एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था, रामू की माँ रामू से कहती है, मतलब रामू की माँ रामू से कहती है मेरी माँ के बेटे के बेटा का नाम आलोक है।
रामू और आलोक का संबंध क्या है, तो आप इसको कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए आप अपना हिसाब से। तो रामू की माँ रामू से कहती है, मेरी माँ मतलब रामू की माँ के बेटे, मतलब रामू की माँ के बेटे क्या हो जाएगा, रामू की माँ के भैया हो जाएगा। तो भैया का बेटा जो होता है, ठीक है, तो भैया का बेटा का साथ, बेटा का नाम है आलोक, तो आलोक का साथ रामू का क्या संबंध होगा, मेरा हिसाब से ब्रदर होगा, ठीक है, तो ब्रदर राइट आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट और भी क्वेश्चन है, देखिए एक क्वेश्चन आपको ऐसा पूछा गया था पी ब्रैकेट में ई जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो जो ऐसा कुछ लिखा है प्रायिकता, मतलब इसका एक्चुअली इंग्लिश टर्म हमें भी समझ में नहीं आया है, तो ये क्वेश्चन आपको एक्चुअली पूछा गया था, तो इसको सॉल्व भी कर, करके इसने दिया है। तो आपको one minus zero point zero five मतलब इसका right answer zero point nine five हो जाएगा। तो एक्चुअली प्रायिकता जो इसमें लिखा है इसका इंग्लिश टर्म क्या है आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा अगर आपको मालूम है तो। और एक क्वेश्चन भी आपको पूछा गया है, आप देखिए 25 नंबर में कौन सी प्रायिकता नहीं है, तो माइनस ऐसा कुछ दिया है, तो माइनस जीरो पॉइंट टू सेवन ऐसा कुछ दिया है। तो ऐसा दो क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि गया था प्रायिकता, तो इसका इंग्लिश टर्म क्या है जरूर आप लोग कमेंट बॉक्स पर लिख दीजिए, क्योंकि ये हमें बिल्कुल भी समझ में नहीं है। यूट्यूब पर भी ढूंढा मैं, इसके बाद गूगल पर भी, गूगल ट्रांसलेट पर भी इसका मीनिंग मैंने ढूंढने का कोशिश किया, हमें नहीं मिला है। तो अगर आपको मालूम है कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बता दीजिएगा। और जिस भी स्टूडेंट ने आज एग्जाम दे के आए हैं टर्नर मशीनिस्ट वेल्डर ट्रेड में, तो आप फर्स्ट स्टेज का और सेकेंड स्टेज का क्वेश्चन जरूर हमें व्हाट्सएप पर भेज दीजिए, और उसका साथ अपना ट्रेड को भी लिख दीजिए, आपका शिफ्ट कौन सा था वो भी आप लिख के जरूर भेज दीजिएगा। तो मैं आज का भी सभी पेपर का भी सोल्यूशन दे पाऊंगा, क्योंकि नाइन, नाइन्थ सितंबर 2023 में जो आपका चार शिफ्ट में पेपर हुआ, दो शिफ्ट आपका प्रीलिमिनरी, दो सब शिफ्ट आपका एडवांस एग्जाम का, तो सभी का analysis मैं आज कंप्लीट कर दिया हूँ। ओके, तो 10 तारीख का प्रीलिमिनरी का भी पेपर मैं ढूंढने का कोशिश कर रहा हूँ, का-, काफ़ी स्टूडेंट ने भी भेजा है, तो मैं उसका भी सोल्यूशन देने का जल्दी कोशिश कर रहा हूँ। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye.